हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं Pawan info tech चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे जब पहली बार हम कम्प्यूटर ओपन करते हैं और जब कम्प्यूटर पूर्णतः ओपन होकर आ जाता है तो कुछ इस तरह का स्क्रीन दिखाई देता है जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम यह सीखेंगे कि इस स्क्रीन में क्या-क्या होता है और इन सब का उपयोग क्या है। तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो अभी यहाँ पर एक mouse pointer आप देख रहे हैं, तीर का निशान है जिसे एरो बोलते हैं। इसे नियंत्रित करने के लिए कम्प्यूटर में mouse लगाया जाता है। ध्यान रहे कि ये अपनी तरफ से कोई भी वर्क नहीं करता है। जब हम mouse को जिधर मूव करते हैं तो यह ऑटोमेटिक तीर का निशान मूव होता हुआ नजर आता है, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो यह एक तीर का निशान है और इसे नियंत्रित करने के लिए कम्प्यूटर में mouse का उपयोग किया जाता है। अब ध्यान से समझना है दोस्तों कि mouse क्या होता है। अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसे बोलते हैं mouse. यह पॉइंटिंग और इनपुट डिवाइस है जो कि यूजर के उपस्थिति को दर्शाता है और यूजर द्वारा दिए गए आदेशों के द्वारा ही कार्य करता है। अब इस mouse में तीन बटन होते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि सामान्यतः mouse में कितने बटन होते हैं, तो सामान्यतः mouse में तीन बटन होते हैं और सबसे ज्यादा उपयोग Left Button और Right Button का उपयोग किया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें देख लेते हैं Left Button कौन है, उसका उपयोग क्या है, फिर देख लेते हैं Right Button क्या है, उसका उपयोग क्या है, और तीसरा वाला जो बटन होता है Scroll Wheel button या फिर सेंटर Scroll button, उसका क्या उपयोग है। तो सबसे पहले दोस्तों देखें यहाँ पे जो मेरी उंगली यहाँ पे दिख रही है, यहाँ पर ये पूरा हिस्सा Left Button होता है, इसको primary button भी बोलते हैं। ठीक उसके राइट हैंड साइड में जाते हैं, दूसरी तरफ देखें यहाँ पर, तो यह secondary button होता है, ऑप्शनल बटन होता है या Right Button होता है। इन दोनों के बीच में अगर जो आप ध्यान से देखेंगे तो देखें यहाँ पे एक Scroll Wheel नजर आ रहा है, मतलब एक गोल चक्के के माफिक डिस्प्ले हो रहा है। इसे आप आगे की तरफ या फिर पीछे की तरफ Scroll कर सकते हैं, घुमा सकते हैं। अब इसका कार्य क्या होता है वह समझ लेते हैं। तो कम्प्यूटर में अक्सर आपने सुना होगा left click, double click, right click. Computer में पंचानवे परसेंट तक उपयोग Left Button का किया जाता है और पांच परसेंट ही उपयोग Right Button का किया जाता है। तो कम्प्यूटर के desktop screen पर दिख रहे तीर के निशान को नियंत्रित करने के लिए इस mouse को कहीं पर भी mouse pad पर मूव करते हैं। जैसे इसे मूव करते हैं तो यह चारों दिशाओं में मूव होना प्रारंभ कर देता है। अब जैसे इस mouse pointer को किसी भी डेस्कटॉप के आइटम पर ले जाकर कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं तो ऑटोमेटिक ही उस icon के नीचे कुछ इंफॉर्मेशन डिस्प्ले होती है जिसे बोलते हैं tool tips, जो यह लोकेट करता है कि यह क्या है और कहां पर मौजूद है, या फिर यह आइटम का नाम क्या है, इसका एक्सटेंशन क्या है, कितनी साइज कम्प्यूटर में ये लेकर रखा हुआ है। तो अगर जो जैसे mouse pointer को हम कहीं पर हटा दें तो देखें हमने कोई भी ऑब्जेक्ट या आइटम सेलेक्ट नहीं किया, सिर्फ यह पॉइंट करता है। मतलब हम अपने mouse पॉइंटर को किसी भी आइटम पर ले जाकर कुछ देर के लिए छोड़ दें तो इसको बोलते हैं पॉइंट करना। लेकिन वहीं पर अगर जो कहा जाए क्लिक करना, तो ध्यान से समझिएगा दोस्तों, अपने तीर के निशान को नियंत्रित करने के लिए हमने बताया था कि mouse का उपयोग करेंगे और जब यह नियंत्रित होने लगे तो तीर के निशान को mouse पॉइंटर कहते हैं। तो इस अपने mouse पॉइंटर को किसी भी आइटम पर ले जाएं और एक बार Left Button को क्लिक कर दें, मतलब Left Button को एक बार दबा दें। जैसे इसे दबाते हैं तो इसे बोलते हैं Left Click. वास्तव में आपको लेफ्ट बोलने की जरूरत नहीं है, सिंपल आप बोलिए क्लिक। तो क्लिक का मतलब होता है Left Button को एक बार दबाना। जैसे ही आप किसी भी आइटम पर क्लिक करते हैं, यानी कि Left Button को एक बार दबाते हैं, तो वह आइटम सेलेक्ट हो जाता है। जैसा कि अभी देखें mouse पॉइंटर हम दूसरी जगह मूव करके आपको दिखा रहे हैं, देख पा रहे हैं यह सेलेक्टेड डिस्प्ले हो रहा है, देख रहे हैं आप। अब वहीं पर बात कर लें Double Click की, तो Left Button को लगातार दो बार दबाना होता है। तो किसी भी आइटम पर ले जाकर लगातार दो बार Left Button को दबाएं तो ऑटोमेटिक वह प्रोग्राम रन हो जाता है और Left Button को दो बार दबाने की क्रिया को Double Click कहते हैं। तो अभी तक दोस्तों हमने सीखा कि इस Left Button को कहीं पर भी एक बार दबाएं तो क्लिक बोलते हैं, लगातार दो बार दबाएं तो Double Click बोलते हैं, और अगर जो लगातार तीन बार दबा दें तो उसे Triple Click बोलते हैं। लेकिन इसमें Left Button का नाम नहीं आया है, सिर्फ और सिर्फ आपको बोलना है क्लिक, Double Click और Triple Click. अब बात कर लेते हैं दूसरे बटन की, जो कि हमने बताया था अभी आपको, Right Button, ऑप्शनल बटन या secondary button. तो अभी आपने देखा था जब हमने इस नोटपैड के प्रोग्राम को Double Click किया था तो यहाँ पर नोटपैड ओपन होकर आ गया था। लेकिन दोस्तों हम यह जानना चाहते हैं कि यह क्या है, तो उसके लिए दोस्तों इस पर राइट क्लिक करेंगे। राइट मतलब secondary button को, यह ऑप्शनल बटन भी होता है। तो जैसे इसे प्रेस करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन का एक इंडेक्स मेनू खुलकर आ जाएगा। अभी ध्यान दिए होंगे कि Left Button को जब हमने दबाया था तो यह प्रोग्राम ओपन हो गया था, लेकिन यहाँ पर Right Button पर ओपन करने के साथ साथ बहुत सारे विकल्प मिलते हैं, जैसे इसे कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, इसका शॉर्टकट बना सकते हैं, इसे डिलीट कर सकते हैं, इसका नाम चेंज कर सकते हैं, इसकी प्रॉपर्टी चेंज कर सकते हैं, साथ ही साथ देख सकते हैं और यह कहाँ पर मौजूद है कम्प्यूटर में उसका लोकेशन देख सकते हैं और ओपन भी कर सकते हैं। तो Right Button ऑप्शनल बटन होता है, एक कार्य के साथ साथ बहुत से कार्य करने की इजाजत देता है। तो चलिए इसका उपयोग करके देख लेते हैं। जैसे हम इसका नाम बदलना चाहते हैं तो रीनेम को यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे रीनेम को क्लिक करेंगे देखिए एडिट मोड में हो गया। अपने कम्प्यूटर के कीबोर्ड से कुछ भी टाइप करेंगे इसका नाम चेंज हो जाएगा, देख पा रहे हैं चेंज हो चुका है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Scroll Wheel button की, देख पा रहे हैं आप। तो इसके लिए बहुत बारीकी से आपको समझने की जरूरत है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे देखें एक वर्ड 2016 का प्रोग्राम डिस्प्ले हो रहा है, मैं इसे Double Click करके ओपन करा दे रहा हूँ। अभी ओपन हो रहा है तब तक मैं इसके बारे में आपको बता दूं कि दोस्तों इसका उपयोग पेज को अप डाउन Scroll करने के लिए किया जाता है या फिर कोई इमेज अगर जो आप देख रहे हैं तो उसे जूम इन और जूम आउट करने के लिए किया जाता है। वर्ड खुल गया है, यहाँ पर ब्लैंक डॉक्यूमेंट में मैं क्लिक करूंगा और कुछ एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ टेक्स्ट लाकर आपको दिखा रहा हूँ। देखेंगे एग्जाम्पल के तौर पर हमने यहाँ पर कुछ टेक्स्ट टाइप कर दिया है। इसे सेलेक्ट करके मैं इसको थोड़ा सा कॉपी पेस्ट कर ले रहा हूं ताकि यह लंबा प्रोसेस हो जाए, जिससे कि आप आसानी से समझ सकें। अब चलिए दोस्तों इसे समझ लेते हैं कि कैसे हमें Scroll Wheel का उपयोग करना है। हमने यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ध्यान से देखिए दोस्तों, ये हमारा Scroll Wheel button दिख रहा है, इसे ऊपर की तरफ ऐसे Scroll करेंगे। आप देख पा रहे हैं कि पेज ऊपर की तरफ Scroll हो रहा है, देख रहे हैं पेज जितना तेजी से आप Scroll करेंगे उतना ही तेजी से Scroll होता जाएगा। अगर जो नीचे की तरफ आपको Scroll करना है तो अपनी तरफ यानी कि डाउन की तरफ इसे Scroll करते जाइए। लेकिन दोस्तों ये तो रहा मैनुअल, आप चाहते हैं ऑटोमेटिक ही आपका पेज Scroll होता जाए तो उसके लिए ध्यान से समझिए दोस्तों, जो Scroll Wheel button है इसमें एक स्विच बटन भी होता है, बस इसको दो सेकंड के लिए प्रेस करना है। जैसे इसे आप एक बार दबाते हैं तो अभी आप स्क्रीन पर देखिए दो छोटे छोटे तीर का निशान बन गया है। अब अपने mouse pointer को थोड़ा सा नीचे की तरफ Scroll करना है और देखेंगे कि मैंने mouse छोड़ दिया है और ये हमारा पेज ऑटोमेटिक ही Scroll हो रहा है और इस कंटेंट को हम आसानी से पढ़ सकते हैं। बहुत ही स्लो गति में जा रहा है, आप और तेज गति से चाहते हैं तो अपने mouse को थोड़ा सा नीचे की तरफ लाएं, देखेंगे कि ये बहुत स्पीड में Scroll हो रहा है। अगर जो ऊपर की तरफ Scroll करना है तो इसे ऊपर की तरफ कर दें, ऑटोमेटिक ये Scroll होना शुरू हो जाएगा। इस तरह आप बैठे-बैठे किसी भी कंटेंट को आसानी से अपनी इच्छा अनुसार Scroll करके पढ़ सकते हैं। चलिए हम इसे वापस कर देते हैं। वापस करने के लिए पुनः इसे एक बार क्लिक कर देना है और यह गायब हो जाएगा। चलिए इसे क्लोज कर देते हैं। दूसरा इसका यूज देख लेते हैं दोस्तों। उसके लिए हमें एक इमेज को ओपन करना होगा। तो हमने कम्प्यूटर को क्लिक किया और यहाँ पर पिक्चर्स के अंतर्गत सैंपल पिक्चर्स होते हैं, इसमें से मैं एक पिक्चर Double Click करके ओपन कर दे रहा हूँ। ओपन करने के बाद इसे मैं बड़ा कर दे रहा हूँ। बड़ा करने के बाद इसे जूम करना है तो इस खाली जगह पे क्लिक और अपने इस Scroll Wheel button को आपको ऐसे Scroll करते रहना है। देख पा रहे हैं ये जूम हो रहा है। जूम आउट करना है तो इसे अपनी तरफ Scroll करना है या जूम आउट होता जाएगा। तो चलिए अब इसे क्लोज कर देते हैं, इसे भी क्लोज कर देते हैं। तो दोस्तों अभी आपने सिर्फ सीखा कि desktop screen पर जो तीर का निशान दिख रहा होता है उसे नियंत्रित करने के लिए अपने कम्प्यूटर में mouse का उपयोग किया जाता है और mouse में तीन बटन होते हैं, लेफ्ट, राइट और Scroll Wheel button. अब इसे कैसे पकड़ते हैं दोस्तों, तो ध्यान से समझिएगा कि अपने बारीकी से समझिएगा। mouse को सबसे पहले मैं घुमा कर दिखाऊं तो देखें यहाँ पे थोड़ा सा गड्ढा डिस्प्ले हो रहा है। जब mouse आपके हाथ में होगा या आपके पास होगा तो ऐसा आप फील कर पाएंगे। अंगूठे को यहाँ पर रख देना है और ये जो इंडेक्स फिंगर है इसको Left Button पर रखना है और मिडल को राइट पर, और दो ये जो दो उंगलियां होती है दूसरी तरफ यहाँ पे गड्ढा बना होता है इस पर रखते हैं। चलिए देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले हमने अंगूठे को यहाँ पर रख दिया, थंब को, और यहाँ पे इंडेक्स को, यहाँ पे मिडल को, रिंग फिंगर और लिटिल फिंगर को आपको दूसरी तरफ रखना है उसके बाद से आपको मिडल और उसके बाद इंडेक्स और फिर थंब को। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन पर mouse को ऐसे ही पकड़ते हैं। अगर जो डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करना है तो Right Button को प्रेस करें और वहीं पर लेफ्ट को क्लिक कर दें। अब ये जो पूरा स्क्रीन आप देख रहे हैं पूरे को बोलते हैं डेस्कटॉप। ध्यान दें दोस्तों कि पूरे स्क्रीन को जहां पर लाइट जलती हुई आपको नजर आ रही है, इस पूरे स्क्रीन को बोलते हैं डेस्कटॉप। और यह डेस्कटॉप दो हिस्सों में बटा होता है। एक पहला हिस्सा जो ये पूरे नीले कलर में आपको डिस्प्ले हो रहा है, इसको बोलते हैं बैकग्राउंड या wallpaper. और इसके जस्ट नीचे देखें तो एक लंबी सी हॉरिजॉन्टल पट्टी आपको नजर आ रही है, जिसको बोलते हैं टास्क बार। आप देख पा रहे हैं जिस पर मैं mouse pointer मूव कर रहा हूं, इसको बोलते हैं टास्क बार। और ये wallpaper के ऊपर छोटे छोटे जो चित्र आपको नजर आ रहे हैं ग्राफिक्स, इसको बोलते हैं icon. और सिंपल कम्प्यूटर की लैंग्वेज में, टेक्निकली लैंग्वेज में कहें तो ये सब आइटम है। लेकिन अगर जो डेस्कटॉप के ऊपर ये डिस्प्ले हो रहे हैं तो ये icon है। हम विंडोज के क्लास में सीखेंगे icon क्या होता है, icon कैसे बनाते हैं, किस किस प्रकार के icon होते हैं। फिलहाल आपको यह समझना है कि डेस्कटॉप स्क्रीन पर कोई भी ग्राफिक्स आपको नजर आ रहा है तो वह एक आइटम है जो कि एक icon के रूप में डिस्प्ले होता है, जो किसी प्रोग्राम, सॉफ्टवेयर या फाइल को प्रतिनिधित्व करता है। उसे Double Click करते ही उससे संबंधित प्रोग्राम ओपन हो जाते हैं और Double Click करना हमने आपको अभी बताया था। तो चलिए इसे क्लोज कर देते हैं। अब सबसे नीचे जो अभी हमने आपको बताया था टास्क बार, टास्क बार पर लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो स्टार्ट बटन शो करता है, जहां पर कम्प्यूटर में मौजूद सभी प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर को ओपन करने के ऑप्शन मिलते हैं। वहीं पर उसके राइट हैंड साइड में देखें तो क्विक लॉन्च या पिन किए गए प्रोग्राम मिलते हैं, जिसे आप आसानी से सिंगल क्लिक से ओपन कर सकते हैं। आने वाले वीडियो में मैं आपको इसे पिन करना बताऊंगा। उसके बाद अगर जो राइट हैंड साइड में आप आगे जाते हैं तो देखें यहाँ पे ई एन डिस्प्ले हो रहा है, जो कि एक लैंग्वेज बार होता है। उसके राइट हैंड साइड में जाते हैं तो एक तीर का निशान डिस्प्ले होता है जो show more button होता है। उसके राइट हैंड साइड में जाते हैं तो इस पूरे एरिया को notification area बोलते हैं, जहां पर आपका कम्प्यूटर यानी कि डेस्कटॉप कम्प्यूटर है तो नेटवर्क से कनेक्ट है कि नहीं ये डिस्प्ले होता है। अगर जो स्पीकर को कितना परसेंट आप यूज कर रहे हैं ये डिस्प्ले होता है। और यदि Laptop कम्प्यूटर है तो बैटरी के बारे में इंफॉर्मेशन देता है कि आपके कम्प्यूटर में बैटरी है कि नहीं, कितना परसेंट चार्ज है, चार्ज हो रहा है कि नहीं। और उसके राइट हैंड साइड में समय शो करता है और उसके नीचे तारीख शो करता है। यहाँ से आप समय और तारीख भी चेंज कर सकते हैं, हम आपको अगले अध्याय में सिखाएंगे। उसके राइट हैंड साइड में जाते हैं तो एक छोटा सा बटन होता है show desktop button. अगर जो आपके कम्प्यूटर स्क्रीन पर कोई प्रोग्राम रन कर रहा हो और आप डेस्कटॉप को नहीं देख पा रहे हो और डेस्कटॉप को फिलहाल देखना चाहते हैं तो इस बटन को क्लिक करेंगे, यानी कि Left Button को एक बार दबाएंगे अपना mouse pointer यहाँ लाकर, तो आपका डेस्कटॉप डिस्प्ले होने लगेगा। पुनः इसे क्लिक करेंगे और वापस उसी प्रोग्राम में आप आ जाएंगे। तो चलिए इसे क्लोज कर देते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने सीखा कि एक कम्प्यूटर जब स्टार्ट हो जाता है तो उसके स्क्रीन पर दिखाए जाने वाले सभी भाग क्या होते हैं, उनका नाम क्या होता है, तीर का निशान जो दिखता है उसे क्या बोलते हैं, उसे कैसे नियंत्रित करते हैं, mouse क्या होता है, mouse में कितने बटन होते हैं और उनका उपयोग कैसे करते हैं। दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और सच में यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वैसे ही हर चीज के बारे में हम बहुत डीपली बताते हैं, तो आप हमारे चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में कुछ अच्छा अच्छा कमेंट कीजिए ताकि भविष्य में हम ऐसी बहुत सी वीडियो बनाकर आपके सामने लाएं। वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।